अगर घटना के नाते से मैं कह सकता हूँ तो एक ही है कि जो जजेपी के लोगों ने लोकसवा की सीटों के बारे में जो डिबांड की थी जोके भातिजिंता पार्टी की पहले से दस की दस सीटे भातिजिंता पार्टी का चुनाव चुन पर लड़कर के हमने नेंदर बोधी जी के जहोले में दिये होई हैं वो ही हमँरा अगला मनसुबा है इसलिए किंद्रिय जो हमारा नेत्रतो है उनसे नोllesने अपने आप फुद दस सीटे लड़ेंगे उस मेंसे उन्होंने कोई निर्णे किया होगा तो मुझे जानकारी निया ओफिशल कोई बात उनके हमारे सामने आई नहीं है लेकिन ये जानकारी मिली कि अब उन्होंने अपना निर्णे ले लिया है कि हम अलग से लोग सभागे हैं तो यह तो एक घटना क्रम हो सकता है जहां तक दूसरा विशे है पार्तिजिंता पार्टी के प्रंपरा रही है कि हम संग्ठन में समय सब पर नए जो नेत्रित्व को आगे लाते हैं उस क्रम में जैसे आपने पिछले दिरों में देखा होगा कि मद्यप्रदेश में भी ए राजिस्थान में एक नए चीप मिनिस्टर आए इसी परकार से 36 गड़ में भी नए चीप मिनिस्टर आए हैं यह ठीक है कि वो विदान सभा के चुनाओं के बाद आये हैं और अभी छोके लोकसभा के चुनाओं हमारे एकदम सिर्पर हैं और पार्लिमेंटी बोर्ड ने अब नया नेत्र तो इसी समय लाकर के और हम एक हमारे जो पहले सांसद हैं और प्रदेश के अद्यक्ष श्री नाइप सिंग सैनी उनको जो है सब उनकी प्रामरश पर और हमारा जो विदायक दल मंडल है उन्होंने नेता चुन करके और आज नए चीफ मिनिस्ट के नाते श